Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे chicken 65 gravi. इसके लिए हम लेंगे बोनलेस चिकन। आप बोन्स के साथ भी ले सकते हो। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम हाफ़ के जी बोनलेस चिकन लिया है। इसको क्यूब्स में कट कर लिया है। इसमें हम मसाले शामिल करेंगे। Half teaspoon red chilli powder लिया है, क्वार्टर टी स्पून ज़ीरा पाउडर लिया है, क्वार्टर टी स्पून टर्मरिक पाउडर लिया है, क्वार्टर टी स्पून ब्लैक पेपर लिया है। मिर्च पाउडर आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। Half teaspoon ginger garlic paste लेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट। क्वार्टर टी स्पून सॉल्ट शामिल करेंगे, नमक। नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें। टू टेबलस्पून फुल दही शामिल करेंगे। Quarter teaspoon red food colour शामिल करेंगे। क्वार्टर टीस्पून गरम मसाला पाउडर शामिल करेंगे। मसालों को चिकन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले चिकन के साथ अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। इसको कवर कर कर 15 मिनट्स के लिए मैरिनेट करेंगे। ये हमारा फर्स्ट मैरिनेशन है। ग्रेवी के लिए हम लेंगे two tablespoon tomato sauce, two tablespoon soya sauce, थोड़ा सा फूड कलर शामिल करेंगे, तकरीबन दो पिंच। नमक शामिल करेंगे, टू टीस्पून चिली सॉस भी शामिल। टू टेबलस्पून लेमन जूस या विनेगर शामिल कर दें। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस सॉस को अभी हम साइड में रख लेंगे। चिकन को मसाला लगाए हुए 15 मिनट्स हो चुके हैं। अभी हम इसमें टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर शामिल करेंगे, वन टेबलस्पून मैदा शामिल करेंगे, एक अदद अंडा शामिल करेंगे। अंडे को थोड़ा सा फेंट लेंगे। ये हम chicken 65 की ग्रेवी बना रहे हैं, इसलिए कॉर्नफ्लोर और मैदा कम शामिल करेंगे, नहीं तो वो फूल कर बहुत आटा आटा लगेगा जब कुक हो जाएगा। बस एक पतली सी लेयर आनी चाहिए चिकन पर, इतना ही शामिल करें। अगर आप chicken pakodi या ड्राई chicken 65 बना रहे हो तो जब मैदा और कॉर्नफ्लोर ज़्यादा शामिल कर सकते हो। अभी हम एक फ्राइंग पैन ले लेंगे और पैन को थोड़ा सा गर्म कर कर इसमें ऑयल शामिल कर लेंगे डीप फ्राई के लिए।
ऑयल मीडियम हीट पर होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म ना करें ऑयल को, नहीं तो पीसेस डालते ही जल जाएंगे। अभी हम एक एक चिकन का पीस ऑयल में रखते जाएंगे, सारे एक साथ नहीं डालेंगे, अलहदा अलहदा डालेंगे ताकि एक दूसरे को चिपके ना। यहाँ पर मैंने सारे पीसेस ऑयल में अच्छे से सेट कर लिए हैं। फ्लेम मीडियम पर ही है ताकि चिकन अंदर से भी अच्छे से कुक हो जाए और ऊपर से जले भी ना। चिकन के पीसेस को धीरे से मिक्स करते जाएंगे। ये बोनलेस चिकन है, बहुत जल्द फ्राई हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। चिकन के पीसेस को बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करेंगे, दो से तीन मिनट ही फ्राई करेंगे, यही काफ़ी हो जाएगा, नहीं तो ये हार्ड हो जाएंगे, इसका सारा वाटर सूख कर ड्राई हो जाएंगे। अभी हमारे चिकन पीसेस अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इसको ऑयल में से निकाल लेते हैं। बघार के लिए थोड़ा सा ऑयल लेंगे, उसमें क्वार्टर टीस्पून ज़ीरा शामिल करेंगे, वन टेबलस्पून कटी हुई लहसुन शामिल करेंगे, सात से आठ हरी मिर्च शामिल करेंगे, पंद्रह से बीस करी पत्ते शामिल करेंगे। हरी मिर्च और करी पत्ते को ऑयल में थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए करी पत्ते और हरी मिर्च का। जो सॉस तैयार किया था इस सॉस को अब हम इस बघार में शामिल कर देंगे। फ्लेम मीडियम रखें या लो रखें ताकि बघार जले ना। बघार में सॉस को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मसाले और बघार ना जले इसलिए थोड़ा सा वाटर शामिल किया है। एक कप में वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर लेंगे, उसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर कर लिक्विड बना लेंगे और इसको इस ग्रेवी में शामिल कर देंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे ताकि लम्स ना पड़े। जो चिकन के पीसेस फ्राई किए थे उसको इस ग्रेवी में शामिल कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। ये हमारा थोड़ा सा ड्राई chicken 65 है। अगर आपको और थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें और थोड़ा सा वाटर शामिल कर दें, तकरीबन 50 M L to 100 M L। थोड़ा सा धनिया पत्ता शामिल करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक और शेयर करें।
यहाँ पर मैंने चिकन में और थोड़ा सा वाटर शामिल किया है और थोड़ी सी ग्रेवी बना ली है। जिसको लाइट ग्रेवी पसंद है वो लाइट रखें, जिसको थोड़ा सा लिक्विडी पसंद है वो लिक्विडी रखें। अभी आप देख सकते हैं हमारी chicken 65 gravi बनकर रेडी है। आप इसको चपाती, परोठा और नान के साथ भी खा सकते हो। आप हैदराबादी खट्टी दाल और चावल के साथ भी इस chicken 65 gravi के मज़े ले सकते हो। chicken 65 काजू पकौड़ी की रेसिपी भी मैं एंड स्क्रीन पर लगा दूँगी, वॉच कर लें। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर करें। जज़ाकल्लाह।